हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Abid Akay and welcome to Techsore. क्या आप अपने windows 11 कंप्यूटर या लैपटॉप में अपना CPU Temperature देखना चाहते हैं? तो ये कैसे देखें यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, वीडियो ध्यान से देखते रहिए। देखिए, किसी वजह से windows 11 में डायरेक्ट आप सीपीयू का टेम्परेचर नहीं देख सकते हैं, पर यहाँ पर मैं आपको एक दूसरा तरीका बताऊंगा जो बिल्कुल जेन्युइन तरीका है CPU Temperature देखने का। तो उसके लिए सबसे पहले आप अपने कोई भी ब्राउजर में चले जाएं, जैसे क्रोम ब्राउजर में, और यहाँ पर सर्च करें स्पेकी डाउनलोड। आप इसे कुछ भी प्रोनाउंस करें, मैं इसे स्पेकी प्रोनाउंस कर रहा हूं, ठीक है। स्पेकी सर्च कर लें इसे, और इसके बाद यहाँ पर ये डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करें। और बेसिकली यहाँ पर फ्री डाउनलोड है, फ्री एप्लीकेशन है, आपको फ्री वर्जन ही डाउनलोड करना है। डाउनलोड पे क्लिक करें और यहाँ पर डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो मैं, अ, देखिए डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। तो मैंने ऑलरेडी इसे डाउनलोड कर लिया था और इंस्टॉल भी कर लिया था, तो आप इसे इंस्टॉल कर लें। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ से ओपन कर लें, यस करने बोलेगा, यस कर लें। जैसे ही ओपन हो जाता है आपको यहाँ पर सीपीयू के ऑप्शन पे आना है। अब सीपीयू, सीपीयू पे आप क्लिक करेंगे तो एनालाइज करने में ये टाइम लेता है, कुछ 5 से 10 सेकेंड या 20 सेकेंड का भी ले सकता है टाइम, तो आप थोड़ा वेट कर लें। इसके बाद जैसे ही आप यहां पर आएंगे तो आपको अपने कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एफ सर्च करना है और यहां पर सर्च करना है टेम्परेचर। तो यहां पर हम सर्च कर लेते हैं टेम्परेचर, ठीक है। और अब फाइंड पे क्लिक करना है, फाइंड। जैसे आप फाइंड पे क्लिक करेंगे तो यहां पर आप देख पाएंगे सिस्टम टेम्परेचर, इसे मैं कट कर देता हूं। यहां पर आप सिस्टम टेम्परेचर देख पाएंगे और यहां पर ग्रीन वाले डॉट पे क्लिक करते हैं तो यहां पर अभी मेरा 41 डिग्री का सिस्टम टेम्परेचर है, कभी 40 हो रहा है, कभी 41 हो रहा है। यहां पर आप लाइन भी देख सकते हैं, ऊपर नीचे जाती रहेंगी, आप यहां पर मॉनिटर कर सकते हैं। अब बहुत से लोग बोलते हैं सिस्टम टेम्परेचर CPU Temperature नहीं होता है, तो यहां पर मैं आपको प्रूफ दे दूं। देखिए, मैंने चैट जीपीटी से पूछा तो उसने भी बोला yes, in most cases the system temperature can include CPU temperature, ठीक है। और इसके बाद आपका टेम्परेचर कितना होना चाहिए, कितना नॉर्मल होता है। देखिए, अगर आप नॉर्मल सर्फिंग करते हैं, नॉर्मल, अ, वर्ड या फिर एक्सेल यूज करते हैं, इंटरनेट सर्फ करते हैं, तो नॉर्मल टेम्परेचर है 40 डिग्री टू 65 डिग्री, जो मेरा है 40 डिग्री, यानी नॉर्मल है। या अगर आप गेमिंग करते हैं, गेम खेलते हैं, तो 70 से 80 डिग्री भी एक्सेप्ट कर सकता है आपका कंप्यूटर। 70 से 80 डिग्री टेम्परेचर भी है तो वो नॉर्मल ही है। इससे ज़्यादा होता है तो हो सकता है आपका सीपीयू थोड़ा गर्म हो गया है, आपको लैपटॉप को थोड़ी देर के लिए बंद कर देना है, कंप्यूटर को थोड़ी देर के लिए बंद कर देना है, ठंडा हो जाए ताकि वो, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। Bye bye.